हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे hare dhaniye ki sabji. तो बाज़ार में बहुत ही अच्छे हरे धनिए मिल रहे हैं और सब्जी हम ऐसी बनाएंगे कि सब लोग उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे, इतनी अच्छी बन के तैयार होती है और देखते ही मुंह में पानी आ जाए, इतनी अच्छी हम आज सब्जी बनाएंगे। एक बार इस तरह से hare dhaniya ki sabji बनाएंगे ना, बार बार बना कर खाएंगे। ऐसी सब्जी बनाते हैं। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बंच हरा धनिया का लिया है, जो देसी वाले मिलते हैं वही है और हाइब्रिड भी, भी मिलते हैं। तो आपके वहाँ जो भी अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। तो इस बंच को हम हरे धनिया को निकाल लेंगे और डंठल से हरी पत्तियों को निकाल लेते हैं। इस धनिया में खुशबू बहुत ही अच्छी आती है, इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। तो जो पीली पत्ती है उसको हम हटा देंगे और हरी वाली है वो सब हम चूट लेंगे और इसे हम वॉश कर लेंगे। तो मैं एक बार आपको एक डंठल लेकर दिखाती देती हूँ। एक आप देख सकते हैं कि इसमें से मैंने हरे पत्ते सब निकाल ले लिए हैं और पीले वाले रख दिए हैं। तो इस तरह से हरे में निकाल कर तो लेकर साफ कर लिया है मैंने, सारी हरे पत्ते को निकाल लिया है और धो भी लिया है। जो उसके ऊपर जो भी होता है डस्ट वो निकल जाएगा। तो इस तरह से अच्छे से धोकर हमें लेना है, क्योंकि उसके ऊपर थोड़ा सा डस्ट रहता ही है, मिट्टी जमी रहती है, वो सब निकल जाएंगे पानी में। और अब इसे हम काट लेंगे। तो छोटे-छोटे बारीक काटेंगे, बहुत बड़े मोटे वाले नहीं रखेंगे। तो आपको जिस तरह से चाहिए उस तरह से काट सकते हैं, बारीक काटनी है। इस तरह से हम सारी धनिया के पत्ते को काट लेते हैं और खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो यहाँ पे मैंने सारे पत्तियों को काट कर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने प्लेट भर के तैयार कर लिया है और थोड़ी सी हो जाएगी। इसमें से तीन लोगों की सब्जी बन के तैयार होगी, ज़्यादा नहीं बनेगी। तो गैस पे हमने एक पैन चढ़ा दिया है। गैस की फ्लेम अभी मीडियम रख दी है। एक चम्मच तेल, तेल डाला है और एक चौथाई चम्मच चुटकी जितनी मैंने हींग डाल दी है और डाल दी है धनिए के पत्ते। तो इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, दो मिनट तक चलाएंगे तो वो बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाएगा। इसे कुक होने में बिल्कुल समय नहीं लगता है। तो लगातार चलाते रहेंगे, ऊपर नीचे हो जाएगी, वरना क्या होगा कि नीचे से जल जाएगी। तो इस तरह से चलाने से जलेगी नहीं। तो मुझे दो मिनट लगा है। दो मिनट में हमारा पत्ता, धनिया का पत्ता बिल्कुल ही कम हो चुका है। आप देख सकते हैं इनकी क्वांटिटी कम हो चुकी है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं ताकि वो ठंडा हो जाए। तब तक के लिए हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक मिक्सिंग बोल लिया। बोल के अंदर मैं एक कप बेसन डाल रही हूँ। बेसन के अंदर हम टेस्ट अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल देंगे।
और घर में हुए मसाले ही यूज़ करेंगे। तो एक चौथाई चम्मच जितनी हम हल्दी डाल देते हैं, आधा चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर, तीखा अपने हिसाब से आप ले सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने धनिया जीरा पाउडर, आधा चम्मच इतनी अजवाइन ली है। हाथ से मसल कर डालेंगे जिससे कि डाइजेस्ट सिस्टम भी डाइजेस्ट होने में दिक्कत नहीं आती है। तो जो हमने धनिया की पत्ती रखी थी वो डाल देंगे अब हम इसके अंदर। तो ये सब्ज़ी बहुत ही अलग तरीके से हम बना रहे हैं और टेस्ट में बहुत ही अच्छी बन के तैयार होती है। तो बेसन के साथ अच्छे से मिला लेंगे पहले, उसके बाद हमें जितनी ज़रूरत लगे उतना ही हम पानी डालेंगे, घोल बनाएंगे और घोल हम ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे। तो पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है बेसन और हरे धनिए की पत्ती। और अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मिक्स कर लेते हैं। उसमें अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। लहसुन का पेस्ट डालने से उसकी खुशबू भी अच्छी आती है और खाने में भी अच्छा लगता है। आप चाहे तो डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। यहाँ पे हमारा घोल बन के रेडी हो चुका है। ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है। तो कंसिस्टेंसी बहुत परफेक्ट है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरह से होना चाहिए, वो ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। और इससे हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। अगर आप हाथ से लेंगे तो इस तरह से पकौड़ी की तरह गिर जाएगा। इस तरह से कंसिस्टेंसी रखनी है। यहाँ पे मैंने छोटे टमाटर लिए हैं, इसलिए मैंने तीन टमाटर लिया। अगर आपके पास मीडियम टमाटर हो तो आप दो भी ले सकते हैं। तीन टमाटर को हम बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लेंगे और हमें इसे ग्राइंड ही करना है, इसलिए बड़े-बड़े टुकड़ों में रफली चॉप करना है, ग्राइंड करना है इसलिए। और इस ग्रेवी में भी आप लहसुन पसंद हो तो आप लहसुन भी डाल सकते हैं। मैं आपको बीच बीच में बोलती जाऊंगी कि आपको लहसुन प्याज पसंद है तो आप कहाँ पे डाल सकते हैं। तो मैंने एक इंच जितना अदरक लिया है और एक हरी मिर्च ली है। तीखापन अपने हिसाब से आप ले सकते हैं, मिर्च ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो मैंने उस ग्राइंड करके ग्रेवी बना ली है। यहाँ पे दो चम्मच जितना मैंने ऑयल सेम पैन में ही डाल दिया है, जिसमें हमने धनिया कुक किया था उसमें ही। एक दालचीनी, एक मैंने तेज पत्ता डाला है और चक्री फूल के दो टुकड़े डाल दिए हैं। आधा चम्मच जीरा डाला है, एक चौथाई चम्मच चीनी मैंने हींग डाल दी है। और जो मैंने पेस्ट बना कर रखा था टमाटर का वही डाल देंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे लहसुन के पेस्ट भी डाल सकते हैं और प्याज पहले डाल दीजिए। प्याज पसंद है तो आप पिंक होने तक इसे कुक कर लीजिए। उसके बाद आप टमाटर की प्यूरी डालें। यहाँ पे गरम दो मिनट हम चला लेंगे प्यूरी को, उसके बाद मसाला करेंगे। तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर लिया, आधा चम्मच धनिया जीरा, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च और टेस्ट अकॉर्डिंग हम सॉल्ट डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे। कश्मीरी मिर्च से हमारे सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा, बढ़िया आएगा। तो तीखापन मैंने पहले भी बोला था आपको, तीखा जितना चाहिए उस हिसाब से आप या ले सकते हैं, मिर्च कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अच्छे से कुक कर लेंगे ऑयल सेपरेट होने तक। उसके बाद हम थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे मिक्सी के जार में, जो हमारी प्यूरी उसमें लगी हुई है वो निकल जाएगी। तो प्यूरी वाला पानी भी डाल देंगे। एक गिलास जितना मैंने पानी डाला यानी कि आधा कप जितना पानी होगा ये भी मैं डाल देती हूँ। एक गिलास पानी था, बहुत बढ़िया बड़ा वाला गिलास नहीं था, छोटा गिलास है। और दो मिनट तक हम इसे कवर करते के कुक कर देंगे। यहाँ पे मैंने प्लेट रख दी है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। प्लेट को हम ग्रीस कर लेंगे, जिससे कि हमारी जो कोथिम्बीर की हम आप बढ़िया भी बोल सकते हैं, वो डालने से नीचे नीचे से चिपकेगी नहीं, अच्छे से कुक होगी। तो जो बैटर है वो भी डाल देते हैं और दो तीन बार हम टैप कर देते हैं, यानी कि सारी प्लेट में अच्छे से फैल जाए। और इसमें आपको सोडा इना इनो कुछ भी नहीं डालना है, क्योंकि वो डालने से आपकी सब्ज़ी इतनी अच्छी नहीं बनेगी। आप बिना ही इस तरह से बनाएँगे तो भी बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो सोडो सो बेकिंग सोडा या इनो का यूज़ नहीं करना है। हमारी ग्रेवी उबलने लगी है तो उस पर हम जो दूध पर डाल रखते हैं वही जाली रख देंगे, उसके ऊपर प्लेट रख के कवर करके टेन मिनट्स तक हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे स्टीम करेंगे। तो नीचे से हमारी ग्रेवी भी पक जाएगी और ऊपर से ये कोथिम्बीर की बड़ी भी तैयार हो जाएगी। तो अच्छे से स्टीम हो चुकी है, हमारी उंगली में बिल्कुल ही चिपक नहीं रही, इसका मतलब है कि वो कुक हो चुकी है, स्टीम हो चुकी है। तो अब हम प्लेट को निकाल लेंगे और हमारी ग्रेवी को भी हम देख लेंगे प्लेट हटाकर कि ग्रेवी कितनी है। तो अच्छी तरह से कुक हो चुकी है, ऑयल भी अच्छी तरह से सेपरेट हो चुका है। तो इस इस तरह आपको ग्रेवी देखनी है कि कितनी ग्रेवी चाहिए। इसके अंदर हम इसकी कोथिम्बीर की जो बढ़िया बनाई है उसके टुकड़े भी डाल देते हैं। तो यहाँ पे फिर से मैंने आधा कप पानी डाला है क्योंकि ग्रेवी ज़्यादा चाहिए। इस सब्जी में ग्रेवी ज़्यादा अच्छी लगती है। गैस की फ्लेम अभी लो रख दी है। यहाँ पे हम जो स्टीम की हुई कोथिम्बीर है उसको देख लेंगे। आप इसे किसी भी तरह से काट सकते हैं, आपको अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग काट सकते हैं। मैंने कतली शेप में काटा है, इसके स्क्वायर में भी काट सकते हैं, आप अपने हिसाब से काट सकते हैं। तो मैं दिखाती हूँ नीचे से अच्छे से कुक हो चुकी है और बहुत ही बढ़िया निकल रही है और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है, एकदम ग्रीन दिखाई दे रहा है। और टेस्ट भी आप ऐसे ही इसे खा सकते हैं, सेलो फ्राई करके भी खा सकते हैं। अगर आप सब्जी बनाना ना चाहें तो ऐसे भी बहुत ही अच्छी लगती है, खा सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से निकाल लेंगे, फिर सब्जी में डाल देते हैं। तो इसकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। यहाँ पे हमारा ग्रेवी भी उबलने लगा है तो इसके अंदर हम ये बढ़िया डाल देंगे और इसे चार से पाँच मिनट तक ही मैं मीडियम फ्लेम पर कुक करना है, ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि ये मसाले के साथ अच्छे से कुक होनी हो जाए तब तक ही रखेंगे, ज़्यादा देर तक नहीं। उसकी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है, इसलिए मैं ग्रेवी ज़्यादा रखूँगी। तो कतली डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके हम इसको कवर कर देते हैं चार से पाँच मिनट तक। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रख देंगे।
चार पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन हटा के देख लेते हैं। तो हमारी अच्छे से सब्जी कुक हो चुकी है, ऑयल भी सेपरेट हो गया है और आप देख सकते हैं बड़ियों का कलर भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो अच्छे से हमारी kothambir ki sabji बन करके तैयार हो चुकी है। तो तैयार अब ये एक चौथाई चम्मच जितना गरम मसाला डाल देंगे, आधा चम्मच मैंने आमचूर लिया है वही डाल देंगे और उससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए डालना स्किप नहीं करना है। तो हमारी सब्जी बन के रेडी हो चुकी है। गैस की फ्लेम हम अभी ऑफ कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मुंह में पानी आ जाए, इतनी अच्छी हमारी सब्जी बन के तैयार होती है। इस सब्जी आप पूरी पराठा भाखरी किसी बाजरा रोटी किसी के साथ भी खाओ, बहुत ही लाजवाब लगती है। तो hare dhaniye ki sabji आपको लगेगी नहीं कि dhaniya ki sabji है, टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। मैं आपको पास से भी दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छी कलर भी, भी बहुत ही अच्छा आया है और बढ़िया का कलर भी बहुत ही अच्छा है। आप इसे कोथमीर hare dhaniye ki sabji भी बोल सकता है, kothambir vadi ki sabji भी बोल सकते हैं और टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है और खाने में कोथमीर बहुत ही अच्छी। हम हमारी आँखों की रोशनी के लिए हम हरे धनिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। तो ये सब्जी ज़रूर बनाइए और खाइए। एक बार एक बार इस तरह से बनाकर खाएंगे ना तो आप बार बार बनाएंगे, बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी और बहुत ही कम समय में तैयार होती है। तो और जितनी ही वो ठंडी होगी उतनी गाढ़ी होती जाएगी, इसलिए मैं बोल रही थी ग्रेवी ज़्यादा रखनी है। तो अब हम इसकी प्लेट में सर्व कर देते हैं। तो तैयार है हमारी hare dhaniye ki sabji. आप देखते ही मुंह में पानी आ जाए, इतनी अच्छी बन के तैयार हुई है और टेस्ट में भी इतनी ही अच्छी बन के तैयार होती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। एक बार बनाएंगे ना तो घर वाले उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे, इतनी अच्छी बनेगी और सब तारीफ़ करते रह जाएंगे आपकी कि क्या कहाँ से बनाई है सीख कर, इतनी अच्छी बनती है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर नहीं पसंद आई तो भी बता देना। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना। फिर मिलेंगे इसी नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care.